जब करने को नौकरी न हो तो लगाने के लिए नारे गढ़ने का आइडिया अच्छा होता है तभी तो आजकल प्रधान मंतरी का मोबेश हर मंच से कह रहे हैं How is the Josh? और नौजवान एक सुर में बोल रहे हैं Hi Sir मैदाने जंग का वार क्राई जब इलेक्षन के नारों में तबदील होने लगे तो समझ लीजिए कि सरकार के पास चुनावी मंचों से गिनाने के लिए कुछ ज्यादा नहीं बचा है नमस्कार मैं हूँ रंजीत कुमार समझने वाले तो कल भी समझ रहे थे कि आखिर सरकार NSC के बिरोजगारी वाले आकड़े क्यों चुपा रही है आज वो बात जगजाहिर हो गई है देश में बिरोजगारी के क्या हालत हैं इससे जुड़ी NSSO की रिपोर्ट जिसे सरकार ने अब तक जारी नहीं किया है इसमें बिरोजगारी अपने चरम पर थी इतनी जितनी पिछले 45 सालों में कभी नहीं रही 6.1 वो सरकार जो हर साल 2 करोड नौकरियां देने का दावा करती रही है उस सरकार की ऐसी तस्वीर शाय दब समझ में आपको आसानी से आ जाएगा कि आखिर प्रधान मंत्री मोधी उरीद सर्जिकल स्ट्राइक के नारे को क्यों बार-बार इतना उचालो रहे है सरकार क्यों चाहती है कि आप उसका मुल्यांकन तत्थियों के आधार पर नहीं करें बलकि भावुक बातों पर करें क्यों कारेकाल के अंतिम कुछ महिनों में सरकार को राम लला की इतनी यादा रही है नीतियां फ्लॉप साबित हुई है शायद इसलिए भाषण के मंच को और आकरशक बनाया जा रहा है मैडिसन स्कॉायर के तरज पर बने मंच और शांदार लाइटिंग के बीच प्रधान मंतरी को फिर से महान उपदेशक के तौर पर पेश किया जा रहा है तभी राम मंदिर और सेना की बहादरी का जिक्र भी पी-एम बार-बार कर रहे है हमारी सेनाएं हमेशा से बहादूर रही है और सारी दुनिया इस बात का लोहा मानती है फिर प्रधान मंतरी बार-बार सेना सेना क्यों कर रही है क्या सैनिकों के बच्चों को सिक्षा और रोजगार नहीं चाहिए सेना के जवान से जब भी पूछा जाएगा हाउस द जोश उनका जवाब हमेशा यही होगा हाई सर लेकिन सरकार से जब पूछा जाए कि हाउस द जॉबस तो जवाब मिले डाउन सर यह अच्छी बात तो यह भी नहीं है कि सरकार एक तो रोजगार भी न दे और फिर बेरोजगारी के आंकड़े भी न बताए लेकिन दोनों ही हो रहा है फिर भी जब आखिरकार यह रिपोर्ट लीक हो ही गई तो सरकार ने जेप मिटाते हुए जो उनके अधिकारी अब कह रहे हैं एक बार उनको भी सुन लीजे कितना कम नहीं हो सकता है तो मगर यह सब चीजें जब हैं जब हमारे पास पूरा डेटा आ जाएगा तब ही हम कर सकते हैं अगर मैं मैं आपका ध्यान इसमें बताना चाहता हूं कि ग्रोथ जो है जारा बारा परसेंट रेट की ग्रोथ जो नॉमिनल ग्रोथ है वो नहीं हो सकती अगर इंप्लाइमेंट नहीं बढ़ा हो बिलकुल नया तरीके से डेटा कलेक्ट हो रहा है इस बार जो पहले कभी नहीं होता था और और जब दूसरी हो रहा है तो इसके लिए एक तो उसका जो चेंज है वो निकालना बहुत ज़रूरी है और दूसरा ये कि उसका एक तरह के वेरिफिकेशन जो है वो भी बहुत ज़रूरी है तो ये डेटा क्योंकि नहीं हुआ है और ये डेटा अभी भी प्रोसेस हो रहा है तो इसलिए सरकार ने इस रिपोर्ट को अभी तक रिलीज नहीं किया था और ये हुआ था कि जब ये छे क्वार्टर का डेटा बन जाएगा और जब ये तैयार हो जाएगा तो इसको हम लोग रिलीज करेंगे तो इसलिए इस डेटा को साइड करना तो निती आयोग के उपाध्यक्ष राजियू कुमार ने सफाई तो जरूर दी उन्होंने कहा कि जब भी डेटा आ जाएगा तैयार हो जाएगा तो हम जरूर इसको लोगों के सामने लाएंगे लेकिन मैं आपको एक बहुत रोचक और बहुत मजदार वाकिया दिखाना चाहता हूँ इसी प्रेस कॉन्फरेंस में जब कुछ पतरकारों ने सवाल किया कि डेटा तो आपके पास है सर आप तो बता रहे थे तो कैसे सहज हो गए राजियू कुमार जरूर ये भी देख ली क्योंकि नहीं है ना अगर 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 फाइनल रेपोर्ट होते हमारे पास उन बता रहे थे आपको नहीं है तो प्रेस कॉन्फरेंस में मौजूद जो पतरकार थे उनके ठाहाकों के बीच कैसे असराज हो गया आपने देखा होगा अब बात भी सही है कि जो जिस तरीके से नसी के जिन सदस्यों ने अपना इस्तिफा सौपा है उन्होंने कहा कि आखड़े तो कब के आके पड़े हुए हैं सारा प्रोसेस किया जा चुका है लेकिन सरकार नहीं चाहती है कि वो आखड़े सार्वजनिक किये जाए पब्लिश किये जाए सरकार इंतजार कर रही है कि बाकी के दो तिमाही के आकड़े आजाएं तो उनको मिला कर सायद उस सरकार को उमीद होगी कि आने वाले जो आगे के जो दो तिमाही के आकड़े हैं उसमें बहतर आकड़े आये होंगे और बेरोजगारी के मोर्चे पे सरकार ने कुछ बहतर प्रदर्शन किया होगा इस उमी एक फीस्दी है इस रिपोर्ट के हिसाब से अब वो सरकार जो हर साल दो करोड़ मौकरियां देने का दावा करती थी वादा कर रही थी वो सरकार अब किस मुझसे इस आकड़े को पेश करेगी ये भी सोचने वाली बात है लेकिन जिस तरीके से रिपोर्ट छुपाई गई और फिर अब ये जो रिपोर्ट सामने आई है इसको लेकर कई तरह के सवाल उठ रहे हैं पहले सरकार के रवये पर और फिर अब सरकार की नाकामी पर इन सब पर बात जलूरी है और बातचीत करने के लिए हमारे साथ जो स्टूडियो में महमान है पहले परचे करा दें आपका द्याशंकर दूबे बीजेपी की तरफ से प्रदीप सिंग कॉंग्रेस की तरफ से हैं प्रीतपाल सिंग सलूजा आपके नेता हैं एक के अवस्थी प्रफिसर एक के अवस्थी अर्थशास्त्री अवनिंद्र दूबे अर्थशास्त्री होंगे और डॉक्टर आलोक चैंट के शुरूआत हो फिर पहले आउकडे आप छुपा रहे थे अब जो सामने आया तो अभी कह रहे हैं कि तभी आपे नहीं स्विकार कर रहे हैं कि आउकडे आपके हैं जब की यह आउंस सो के हैं और यह तो कि आप एक सम्मानी चैनल है और जब आप कह रहे होंगे तो आपका अपना सुरोत होगा लेकिन पहली बार आज कुछ ऐसा मुझे देखने को मिल रहा है कि नीती आयो के एक प्राधिकारी जो है जिनको अधिकृत किया गया है बोलने के लिए और वस्पस्ट रूप से अप नपक्ष सरकार का रख रहे हैं यदि आपने प्रिपरेटरी स्टेज में उसमें से कुछ लिकाउट इन्फरमेशन ले ली है अच्छी बात है यह आपका खोज करना आपका काम है आपने अन्वेशन किया इसके लिए आपको मुबारक बात लेकिन यह कह देना कि जॉब नहीं या इस रिपोर्ट को छुपाया गया कोई सरकार किसी रिपोर्ट को नहीं चुपा सकती और नहीं हमारी सरकार की एसी कोई मन्सा है रिपोर्ट दवाई के आरोप में दो बड़े अधिकारियों ने इस्तिफा दे दिया अब और वैसे और कौन कहेगा अब देखिए होता क्या है कि हर आदमी कहीं नहीं कहीं एक तो नेशनल एजेंडा है अब जब इसका अपना एजेंडा सामने आता है तो इस तरह के हरकते होती है इस पर मैं चर्चा नहीं करूंगा क्योंकि वो लोग बड़े गंभीर पदो पर थे ओभी चीज आप ही के चैनल आपके खिलाफ थे इसलिए आप ऐसा कर रहे थे उनका जब खूल के आएगा तो हम तो देखी लेंगे और जनता से कुछ छुपता थोड़े सब को पता लग जाता है लेकिन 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 आप ये मानी चुपर्ट तयार नहीं है इसलिए रिपोर्ट अभी पब्लिक डोमेन में नहीं आई है जैसे आजाएगी थ्रेट में एक तम किलियर होगा आप इसलिए तो हैं भई मैं तो अच्छा काम करते हैं इसलिए दो करके दिखाते हैं लेकिन करना क्या है कि अधिकारियों ने क्यूं कहा ये तो थोड़े देर क्यों इस्तिफा दिया य लेकिन और क्यों चुपा रहे थे क्यों चुपा रहे थे वो भी ये बात सामने आ गई एक एनसेसे की रिपोर्ट जो है वो कह रही है कि 6.1 फिस्दी बिरोजगारी है जो कि आप सोचिए 2000 तेरह 14 में 3.4 14 15 में 3.7 16 17 में 3.9 और 17 18 में 6.1 मलब अलमस्ट मलब करीब करीब दो कर दिया कि ये सरकार जो है कुछ भी छुपाती नहीं है बलकि इसको ट्रांसपर नहीं आपने कहां आप अभी क्या है प्रिपरेटरी स्टेज की एक लिकेज पाई ये नहीं कहता कि वो 6 होगा कि 5 होगा कि 4 होगा तीन होगा उसकी बात नहीं हो रही है जब एक अधिकारी न ना लेकिन जो सालाना रिपोर्ट जारी की जाती है और जो सालाना रिपोर्ट है वो तयार हो चुकी है आप उस रिपोर्ट को जारी नहीं कर रहे हैं जो आरोब है आपके सरकार पे कि वो आप वो सालाना रिपोर्ट आप जारी नहीं कर रहे हैं भई आप ऐसा थोड़ी है कि आपको अगर आखड़े अच्छे आ गया हैं तो आप एक साल के पज़ा डिड़ साल का आखड़ा मिला कर पेश कर देंगे और कहेंगे कि नहीं हम बहतर कर रहे हैं बदब ये तो तरीका नहीं हुआ ना जब सब बाई अगर 17-18 की बात होगी तो 17-18 के आखड़े ही तो आप दिखाएंगे ना कि आप की उनिस के आखड़े दिखा देंगे उसमें 17-18 के आल्रेडी आकडे पटल पर है कहां है नहीं है नहीं है 16-17 आपने पब्लिक कर लिया 17-18 का कुछ एक चीजा आपने डाली है अपने अंदेशे से सोर्स क्या है वो आपको पता है क्योंकि वो आपका भी अपना सोर्स होता है मेडिया जगत का मेरा कहना यह है कि जब यह फाइनल हो जाएगी तो रिपोर्ट आजाएगी लेकिन अफसारकार का पक्ष क्या है कि हमारी तरब से कहीं कोई चीज छुपाने की न कोशिस है न कुछ टोटल ट्रांसपरेंसी है इसी वजह से आप देखेंगे कि चीजे साफ निकल का यह दो लोगों ने रिजाइन क्यों किया यह भी एक बहुत बड़ा प्रसना आपने उठाया है होता क्या है कि जब निशनल एजेंडे से उठके जब परसनल एजेंडा बीफोर आ जाता है और उनकी आत्मा जब जग जोरती है तो साइब उन्होंने देश हीत में या अपने हीत में कोई फैसला लिया है कर देंगे तो हो सकता है कि जहां उनकी निश्ठा है वहां पर थोड़ा अच्छा लगेगा यह दिक्कत है ना कि जो लोग आपके खिलाफ बोलें आप उनके निश्ठा पर आप सवाल उनका करेक्टर करने लग जाए उनको देश्डरोई साबित कर दीजिए यही होता है यही कर रही है यही कर रही है आपकी पार्टी बड़े आदर से कहूंगा जाता मैं काफी चैनलों पर हूँ आप ही हैं जो मुझे एकदम ठोक पीट देते हैं लेकिन उसके बाउत भी आपका आदर कम नहीं हुआ और हमने कभी नहीं कहा कि आप हमारे एंटी पार्टी है यह गलत बात है यह चीज कहना कि बिद्वानों की बाप का दवाब हमको देना है और वो हम देंगे हमने आपके यहां के जो चैनल है मैं सिधा ओपली आइम इन एर ओपन एर कोई दिकती नहीं है आप बहुत सारी सवाल करते हैं लेकिन कभी हमने आप पर तो आप नहीं है कोई आरोप नहीं है हमारा आप अपना काम कर रहे हैं आपका स्वागत है हम आपके साथ है तभी तो बैटे हैं य क्या कि सिर्फ दिल किया और उसके बाद छोड़ दिये ऐसे नहीं होता है हर चीज का लोगतंतर में एक कैदा नियम बना हुआ है ऐसा करने लगए तो हमारी से नहीं ले लिजिए उठा करके वो तो पूरी छोड़ के बैठ जया है जो कि उसके मन का हिसाम का जहाज नहीं मिल और यह नहीं मिला था लेकिन ऐसा होगा नहीं एक लोक तंतर की प्रक्रिया निधारित है उसके थुरू इनको भी करना चाहिए था अब तो यह नया फैसन हो गया कि कोई कहीं से कोट से बाहर निकल का जाता है अपना प्रेस कांट्स कर लेता है कुई कहीं कहीं कुछ तिक में यह लोग बात